Hello everyone, I hope all are feeling well. और इस वीडियो में हम लोग class 10th की जो फर्स्ट फ्लाइट की बुक है उसमें हम लोग पहला चैप्टर देखेंगे। Lencho का घर और फसल। Lencho का अकेला घर घाटी में था। यह एक नीची पहाड़ी की चोटी पर था। वहाँ से व्यक्ति नदी और खेतों को देख सकता था। Lencho की अच्छी फसल थी, परंतु इसे वर्षा की अत्यधिक आवश्यकता थी। <clears throat> वर्षा का आना। Lencho ने आकाश को उत्तर दिशा में देखा। उस तरफ वर्षा के बादल थे। उसकी पत्नी शाम को खाना बना रही थी। उसने उसे बताया कि परमात्मा ने चाहा तो वर्षा होगी। शीघ्र ही वर्षा की बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगी। Lencho वर्षा का अपने शरीर पर अनुभव करने के लिए बाहर गया। वह काफ़ी खुश था। उसने कहा कि वर्षा की बूंदें नए सिक्के थे, ओले और उनके कारण विनाश, परंतु शीघ्र ही ओले हर एक स्थान पर गिरने लगे। खेत सफ़ेद हो गए जैसे नमक से ढके हो। फसल पूर्ण रूप से नष्ट हो गई। Lencho उदास हो गया। उसने महसूस किया कि उस वर्ष वे भूखे रहेंगे। उनके पास अगली फसल के लिए बीज भी नहीं होगा। परमात्मा को Lencho का पत्र, परंतु Lencho को अकेली एक आशा थी, परमात्मा से सहायता। उसे विश्वास था कि कोई भी भूख से नहीं मरता। उसे परमात्मा में बहुत विश्वास था। अगले रविवार वह डाकघर गया। उसने परमात्मा को उसके पास सौ पीसी भेजने के एक पत्र लिखा। उसके पत्ते के रूप में परमात्मा लिखा। postmaster द्वारा Lencho के लिए पैसे इकट्ठा करना। डाक खाने के एक कर्मचारी ने इसे पत्र को postmaster को दिखाया। postmaster पत्ते को देखकर हंसा। उसने इसकी इच्छा की कि अच्छा होता उसका भी परमात्मा में ऐसा ही विश्वास होता। उसके मन में एक विचार आया, पत्र का उत्तर दिया जाए, परंतु उसे पढ़ने के बाद उसने पाया कि लेखक को पैसे चाहिए। यह लेखक का विश्वास रखने के लिए था, इसलिए उसने अपने सभी मित्रों और कर्मचारियों को कुछ थोड़ा थोड़ा पैसा देने के लिए कहा। Lencho के पास पैसे भेज भेजना। इस प्रकार postmaster सिर्फ सत्तर पीसी भी इकट्ठे कर सका। उसने पैसे को एक लिफाफे में डाला और उसके ऊपर Lencho का पता लिख दिया। उसने हस्ताक्षर के रूप में इस पर सिर्फ एक शब्द लिखा, परमात्मा। Lencho द्वारा पैसों की प्राप्ति। अगले रविवार Lencho डाकखाने आया। उसने पूछा कि इसके लिए क्या कोई पत्र है? उसे वह पत्र दिया गया। Lencho ने पैसा देखकर कोई आश्चर्य नहीं दिखाया। जब उसने पैसे गिने तो उसे गुस्सा आया। उसने महसूस किया परमात्मा कोई गलती नहीं कर सकता था। परमात्मा को Lencho का पत्र डाक खाने के कर्मचारियों को धोखेबाज कहना। तुरंत ही Lencho ने परमात्मा को दूसरे पत्र लिखा। उसने इसे लेटर बॉक्स में डाल दिया। postmaster ने इसे खोला। Lencho ने उस पत्र में लिखा था कि उसे केवल सत्तर पीसों मिल गए, परंतु उसने तो एक सौ पीसों के लिए कहा। तो उसने परमात्मा को बाकी के पैसे उसके पास भेजने के लिए कहा, परंतु परमात्मा को वो पैसे डाक द्वारा नहीं भेजने चाहिए। यह इसलिए था क्योंकि डाकखाने के कर्मचारी धोखेबाज। जो Lencho है एकदम से मतलब गॉड पे अटूट विश्वास है इसको, और इस सारांश को हिंदी में बताया गया है और एकदम शॉर्ट फॉर्म में बताया गया जो भी स्टोरी है। आपको कैसी लगी आप कमेंट करके बताएंगे। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।